गुड मॉर्निंग देश्टूडेंट क्लास 10 आज हम दा गंगा का साट कोश्चन लिखेंगे साट कोश्चन में आपका पहला कोश्चन है What was the most precious gift to Nehru? What was the most precious? सबसे कीमती उपहार Nehru के लिए क्या था? Answer is love and affection was the most precious gift that Nehru कहते हैं love और प्यार और इसने प्यार और इसने पंडित जवालाल Nehru के लिए बहुत ही बहुमूल था Nehru received from the people of India जो उन्होंने भारत के लोगों से प्रप किया था He was lucky enough वो काफी सोभा की साली से थे to get it इसे प्रप करने में in plenty जिन्होंने इसे प्रचुर मात्रा में प्रप किया For all classes of people of India भारत के सभी जातियों से इसका मतलब यह है कि वो भारत के सभी जातियों से प्यार पाने में बहुत ही आधिक सोभा की साली थे Question number 2 What does Pandit Nehru want to be done to his body after his death? What does, क्या Pandit Nehru want, want चाहते थे To be done करवाना to his body अपने सरीर का after his death मृत्त के बाद Pandit Nehru की क्या इच्छा थी उनके मनने के बाद तो Pandit Nehru wants, Pandit Nehru चाहते थे that his body उनके सरीर का should be cremated, उनके सरीर का दासंसकार किया जाए After his death उनकी मृत्त के बाद And or his asses immersed in the ganga और उनकी राक को ganga में विसर्जित किया जाए And the major portion of them are उसका मुख्य भाग और उस राक का मुख्य भाग जो है Be scattered फैला दिया जाए या विखेर दिया जाए Over the fields, खेतों में उनकी मुख्य इच्छा यही थी कि उनके मनने के बाद उनकी सरीर का दास अंसकार किया जाए और उनकी राक को एक मुठी गंगा में विसर्जित कर दिया जाए और जो बची वी राक है उसे वावियान के द्वारा उपर ले जाए जाए और उसे उसी उचाई से खेतों में भी खेर दिया जाए Next question है आपका What did the गंगा remind पंडित नहरु आग? What did the गंगा remind भी सोता है याद दिलाती है पंडित नहरु को आप किसकी गंगा पंडित नहरु को किसकी याद दिलाती है तो गंगा reminded him गंगा उन्हें याद दिलाती है आप दा इस्नो कवर्ड पीक्स इस्नो कवर्ड पीक्स बर्फ से धकी हुई चोटियों की And the deep belly of हिमालय और हिमालय की गहरी घाटियों की Which he had loved so much जिसे उन्होंने बहुत ही अधिक प्यार किया था जिसे वे बहुत ही अधिक प्यार करते थे वो इन सारी चीजों की उन्हें याद दिलाती है अब अगला आप अपना next question next video में पढ़ेंगे